श्रीमत भागवत गरंथ जन्म वर मुरुत्यों के भय का नाश कर देता है भक्ति के प्रभा को बढ़ा देता है तथा भगवान श्री कृष्ण की प्रसन्नता का प्रधान साधन है मन की शुद्धी के लिए श्रीमत भागवत से बढ़कर और कोई साधन नहीं है सुदर्चन नगर पाटिल चौक, हुरकेच वर रोड में जारी संगित में श्रीमत भागवत ग्यान यग्य मोहत्सों के दोरान भागवत कथाकार विवे कानन नौगरे माराज ने भक्तों से कहे कथा का आई जन्चार अप्रेल तक किया गया है कथाकार महराज ने कहा कि कथा की सार्थकता अभी सिद्ध होती है जब इसे हम अपने जीवन व्यभार में उतारे और निरंतर हरी स्मर्ण करते रहे अपने जीवन को आनन्द में मंगल में बना कर अपना आत्म कल्यान करे श्रीमत भागवत का श्रवन वद दर्शन हर किसी को प्राप्त नहीं होता जब किसी के भागे खुल जाते है तब ही श्रीमत भागवत जैसे गरंथ का श्रवन हो पाता है पावन रुदे से इसका स्मरन मात्र करने पर करूड पुन्यों का फल प्राप्त हो जाता है कल योग में भागवत साक्षा श्री हरी का स्वरूप है जो फल अन्ने यूगों में तपस्या योग समाधी के द्वारा प्राप्त नहीं होता था वह पल कल योग में मात्र भगवान श्री हरी के किर्टन से प्राप्त हो जाता है शान को शे बज़े महाप्रिशात का अउजन की आ गया परिसर के सभी लोगों ने महाप्रिसात का लाब लिया श्रीकृष्न जन्मा की धूम हमें शेहर भर में दिखाई दे रही है राम नौमी के उपलक्ष में जगजगव भागवत कत्ताव का आउजन की आ जा रहा है इसी के चलते हुड़केश्वर मार्क सुदर्शन नगर पाटिल चोक में भेविवेकानन नौगरे माहराज द्वारा भागवत कथा की जा रही है उन्होंने अपनी वानी में श्रीकृष्ण जन्म पर कहा कि श्रीकृष्ण का जन्म विष्णों के रूप में हुआ था तब उनके माता पिता ने प्रारतना की थी कि वह एक साधारन बच्चे में बदल जाए ताकि कांसुस का पीछा छोड़ सके प्रभु ने अपने पिता को उन्हें पृंदावन में ली जाने और एक नौजाद बच्ची के साथ अदला बदली करने की सला दी थी इस प्रकार से गोवरधन पूझा पर भी प्रकाश डाला दीपावली के अगले दिन गोवरधन पूझा होती है लोग इसे अनकूट के नाम से भी जानते हैं इस्तेवार का भारतिय जीवन में अधिक महत्व है, इस पर्व में प्रकृति के साथ मानों का सीथा समन्न है, इस पर्व की मान्यता और लोक कता है कि इस अवसर प्रकायों की पूजा बढ़ी आस्ता के साथ की जाती है.